दोस्तों यदि आप एक free fire प्लेयर है तो दोस्तों free fire गेम के सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो सबसे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलता है नोटिफिकेशन, जहां पे क्लिक करने पर काफी सारे ऑप्शन आपके सामने दिखाया जाता है, जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को free fire settings के नोटिफिकेशन के बारे में सही से समझाऊंगा और दिखाऊंगा भी कि कौन सा ऑप्शन में क्या होता है और कौन सा वाला ऑप्शन को सेट करके गेम प्ले करना है। तो यदि आप free fire के नोटिफिकेशन के बारे में सही से जानना चाहते हैं और समझना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना है कि वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहना है। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है सुजन और आप देख रहे हैं Technical Top Support. तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि इसके लिए मैंने यहाँ पे अपना आईडी ओपन कर लिया है, तो सिंपली से मैं यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जैसे ही मैं यहाँ पे नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे प्रेस करता हूँ तो ऐसे में आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन दिया गया है। तो चलिए एक एक करके सारे ऑप्शन के बारे में आप लोगों को दिखा देते हैं और समझा देते हैं कि कौन से ऑप्शन में क्या होता है। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पर दिया गया है स्ट्रेंजर इनवाइट्स। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, एक्सेप्ट और यहाँ पे रिजेक्ट। तो यदि आप यहाँ पे इसे एक्सेप्ट करके रखते हैं तो इस केस में क्या होगा, तो दोस्तों आप जब क्लासिक में या फिर क्लास स्क्वाड में गेम प्ले करते हैं, वो भी रैंडम बंदे के साथ, मतलब अननोन फ्रेंड के साथ आप जब गेम प्ले करते हैं, मतलब ऐसा अननोन फ्रेंड जो कि आपके फ्रेंड लिस्ट में नहीं है, तो उन लोगों के साथ गेम प्ले करने के बाद क्या होता है कि वो लोग आपको रिक्वेस्ट भेजने लगते हैं, मतलब दोस्तों रिसेंट फ्रेंड से रिक्वेस्ट आने लगता है। जैसे कि मुझे यहाँ पे एक रिक्वेस्ट आ रहा है जो कि दोस्तों रिसेंट से है, मतलब दोस्तों ये बंदा मेरे फ्रेंड लिस्ट में नहीं है, फिर भी दोस्तों ये बंदा मुझे रिक्वेस्ट कर रहा है क्योंकि दोस्तों इसके साथ मैंने अभी अभी गेम प्ले किया है। तो स्ट्रेंजर इनवाइट्स को यदि आप एक्सेप्ट करके रखते हैं तो इस केस में दोस्तों आप जिस भी बंदे बंदे के साथ गेम प्ले करेंगे तो वो बंदा आपको रिसेंट फ्रेंड से रिक्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करके अपने रिसेंट फ्रेंड से आप फिर से गेम प्ले कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ये बंदा मेरे फ्रेंड लिस्ट में नहीं है, पिछले मैच में मैंने इसके साथ गेम प्ले किया था इसलिए वो मुझे यहाँ पे रिसेंट फ्रेंड से रिक्वेस्ट किया है। इसके अलावा यदि आप यहाँ पे इसे रिजेक्ट कर देते हैं तो इस केस में क्या होगा कि कोई भी बंदा आपको रिसेंट फ्रेंड से रिक्वेस्ट नहीं कर सकता, मतलब दोस्तों इनवाइट नहीं कर सकता। यदि इनवाइट भी कर लेते हैं तो ऐसे में दोस्तों आपको पॉपअप नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों यदि आप यहाँ पे इसे रिजेक्ट कर देते हैं तो ऐसे में दोस्तों ऑटोमेटिकली रिजेक्ट हो जाएगा। तो मैं अपने रिसेंट फ्रेंड से खेलना पसंद करता हूं तो इस केस में मैं यहाँ पे इसे एक्सेप्ट कर लूंगा। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिया गया है बुकिंग एप्लीकेशन। तो दोस्तों यहाँ पे भी दो ऑप्शन दिया गया है, रिजेक्ट और एक्सेप्ट। तो यदि आप यहाँ पे एक्सेप्ट करके रखते हैं तो इस केस में क्या होगा, तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो इनवाइट का ऑप्शन दिया गया है इस पे क्लिक करने पर जितने भी मेरे फ्रेंड लिस्ट में फ्रेंड है सारे फ्रेंड का आईडी यहाँ पे दिखाया जाएगा। तो इसमें से कुछ फ्रेंड जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि प्लेइंग है, मतलब दोस्तों अभी गेम प्ले कर रहा है। तो दोस्तों साइड में आप देख सकते हैं कि एक बॉक्स दिखाया गया है।
तो दोस्तों
दोस्तों यदि आप अपने सेटिंग्स के नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन के अंदर बुकिंग एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करके रखते हैं तो ऐसे में आप जिस भी बंदे के फ्रेंड लिस्ट में है तो ऐसे में यदि आप गेम प्ले करते हैं तो गेम प्ले करने के टाइम उसके आईडी पे आपके आईडी के साइड में कुछ इस टाइप से ही एक बॉक्स दिखाया जाएगा और उस बॉक्स में यदि वो बंदा प्रेस करते हैं तो ऐसे में आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे गेम प्ले कर रहा हूँ और गेम प्ले करने के वक्त दोस्तों मुझे यहाँ पे एक बुकिंग रिक्वेस्ट मिला है। जैसे कि इस वाले आइकॉन पर आप सब देख सकते हैं, जैसे कि इस वाले बॉक्स पे मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ऐसे में आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पे एक बुकिंग रिक्वेस्ट आया है। तो यदि आप गेम प्ले कर रहे हैं तो ऐसे में यदि आपका कोई फ्रेंड आपको बुकिंग रिक्वेस्ट भेजता है तो कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, तो आप यहाँ पे इसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो एक्सेप्ट करने पर क्या होगा और ये क्यों दिया गया है वो आप समझ लीजिए। दोस्तों अभी आप गेम प्ले कर रहे हैं और ऐसे में आपका कोई फ्रेंड आपके साथ खेलना चाहते हैं तो ऐसे में वो बंदा आपको बुकिंग रिक्वेस्ट भेज सकता है। इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि वो फ्रेंड आपको ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप जो गेम प्ले कर रहे हैं वो मैच खत्म होने के बाद अगला मैच आप उसके साथ खेलें। तो दोस्तों यदि आप बुकिंग रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करते हैं तो ऐसे में आप जो गेम प्ले कर रहे थे वो गेम खत्म होते ही आप जब लॉबी में आएंगे तो ऑटोमेटिकली आपको बुकिंग रिक्वेस्ट का पॉपअप नोटिफिकेशन मिलेगा। जैसे कि दोस्तों मुझे यहाँ पे एक नोटिफिकेशन मिला है और ये नोटिफिकेशन दोस्तों जिस बंदे का मैंने बुकिंग रिक्वेस्ट एक्सेप्ट किया था उस बंदे का है, जो कि ऑटोमेटिकली आया है। तो ऐसे में मैं यहाँ पे इसे एक्सेप्ट करके उसके स्क्वाड में ज्वाइन होकर उसके साथ अगला मैच में खेल सकता हूँ। इसके अलावा यदि आप यहाँ पे बुकिंग एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देते हैं तो इस केस में कोई भी आपको अगला मैच खेलने के लिए बुकिंग रिक्वेस्ट नहीं कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिया गया है receive team invites and request. तो यहाँ पे भी दो ऑप्शन दिया गया है, रिजेक्ट, एक्सेप्ट। तो यहाँ पे यदि आप इसे एक्सेप्ट करके रखते हैं तो इस केस में क्या होगा, तो कोई भी आपको टीम इनवाइट कर सकते हैं, चाहे वो आपके फ्रेंड लिस्ट में हो या फिर ना हो। दोस्तों आपका you I D लेके भी आपको टीम रिक्वेस्ट मतलब टीम इनवाइट कर सकते हैं। मतलब जो कोई भी आपके साथ खेलना चाहते हैं वो आपको टीम इनवाइट कर सकते हैं और ऐसे में आप उनके टीम में ज्वाइन होकर उनके साथ आप गेम प्ले कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप यहाँ पे इसे रिजेक्ट कर देते हैं तो ऐसे में कोई भी आपको रिक्वेस्ट नहीं कर सकते हैं, मतलब कोई भी आपको टीम इनवाइट नहीं कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड रिक्वेस्ट नोटिफिकेशन। तो यहाँ पे भी दो ऑप्शन दिया गया है, ऑफ और ऑन। तो दोस्तों यदि आप यहाँ पे इसे ऑन करके रखते हैं तो ऐसे में यदि कोई भी आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता है तो ऐसे में आपके डिस्प्ले में एक पॉपअप नोटिफिकेशन शो होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि receive friend request popup notification in the lobby. मतलब दोस्तों आप जब लॉबी में होंगे और आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट आएंगे तो ऐसे में आपके डिस्प्ले में एक नोटिफिकेशन शो होगा। जैसे कि दोस्तों मुझे यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आया है फ्रेंड रिक्वेस्ट का और यहाँ पे मुझे एक पॉपअप नोटिफिकेशन दिखाया गया है। तो कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन आपके डिस्प्ले में शो होगा आप जब लॉबी में होंगे, यदि आप यहाँ पे फ्रेंड रिक्वेस्ट नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन को ऑन करके रखते हैं तो। इसके अलावा यदि आप यहाँ पे इसे ऑफ कर देते हैं तो जो कोई भी आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेगा तो ऐसे में आपके लॉबी के डिस्प्ले में friend request popup notification show नहीं होगा। तो फ्रेंड रिक्वेस्ट देखने के लिए आपको यहाँ पे इस फ्रेंड रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे प्रेस करना होगा, तब जाके आप यहाँ पे उन सारे फ्रेंड्स को देख सकते हैं जो कोई भी आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेगा, और आप यहाँ से फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट भी कर सकते हैं या फिर रिजेक्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड रिकमेंडेशन। तो यहाँ पे भी दो ऑप्शन दिया गया है, रिजेक्ट और एक्सेप्ट। तो यहाँ पे यदि आप इसे एक्सेप्ट करके रखते हैं तो इस केस में क्या होगा कि दोस्तों फ्रेंड रिकमेंडेशन का मतलब आप सब समझ लीजिए। जैसे कि इसके लिए जैसे ही मैं यहाँ पे फ्रेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, तो ऐसे में दोस्तों आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि नीचे काफी सारे फ्रेंड का ऑप्शन दिखाया गया है। तो ये जो फ्रेंड है ना दोस्तों, ये मेरा रिकमेंडेशन फ्रेंड है जो कि मेरे फ्रेंड लिस्ट में नहीं है, फिर भी यहाँ पे शो हो रहा है। तो चाहो तो मैं यहाँ से इन सारे बंदे को फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर सकता हूँ। इसके अलावा यदि आपका आईडी फेसबुक से बना हुआ है तो ऐसे में आपके फेसबुक पे जितने भी फ्रेंड है उन फ्रेंड में से यदि कोई भी फ्री फायर खेलते हैं और फ्री फायर को फेसबुक से बनाया है तो ऐसे में दोस्तों उन सारे फ्रेंड को आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा, जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप फ्रेंड रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट करके रखते हैं तो आपके आईडी को भी दूसरे के रिकमेंडेशन पे दिखाया जाएगा और कोई भी आपको रिकमेंडेशन से फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं और आपको फ्रेंड बना सकते हैं। इसके अलावा यदि आप यहाँ पे इसे रिजेक्ट कर देते हैं तो ऐसे में दोस्तों दूसरे के रिकमेंडेशन पे आपका आईडी शो नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिया गया है चैट बबल। तो यदि आप यहाँ पे इसे ऑन कर देते हैं तो इस केस में क्या होगा कि आप जब किसी भी स्क्वाड में होंगे और अपने स्क्वाड लोगों के साथ आप जब चैट करेंगे तो ऐसे में दोस्तों आपको एक बबल शो होगा। तो चलिए अभी यहाँ पे टीम बना के आप लोगों को दिखा देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी इस टीम में ज्वाइन हो चुका हूँ, तो यदि ये बंदा मुझे अभी मैसेज करता है तो ऐसे में इसके हेड के ऊपर वो मैसेज शो होगा, मतलब बबल में शो होगा। जैसे कि इस बंदे ने मुझे यहाँ पे मैसेज किया है तो इसके हेड के ऊपर यहाँ पे वो मैसेज दिखाया गया है। इसके अलावा यदि मैं यहाँ पे मैसेज करता हूँ तो मेरे हेड के ऊपर वो मैसेज दिखाया जाएगा, जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप यहाँ पे इसे ऑफ कर देते हैं तो इस केस में दोस्तों हेड के ऊपर पॉपअप में आपको मैसेज नहीं देखने को मिलेगा। मैसेज देखने के लिए आपको यहाँ पे इस मैसेज वाले ऑप्शन पे प्रेस करके देखना होगा, जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि नीचे दो ऑप्शन दिया गया है, फ्री लक रॉयल और डायमंड मेंबरशिप। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, ऑफ और ऑन। तो दोस्तों यदि आप यहाँ पे इसे ऑन कर देते हैं तो इस केस में क्या होगा, तो ऐसे में आपको रिवॉर्ड्स नोटिफिकेशन मिलेगा। मतलब दोस्तों यदि लक रॉयल के अंदर कोई न्यू इवेंट आता है जो कि फ्री में आपको मिलेगा तो ऐसे में आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, मतलब आपके फोन में एक नोटिफिकेशन दिया जाएगा फ्री फायर गेम के तरफ से, चाहे आप गेम को ओपन किया हो या फिर ना किया हो, तो आपको एक मैसेज मिलेगा ही मिलेगा। इसके अलावा यदि आपने मेंबरशिप लिया है तो मेंबरशिप से जो डायमंड मिलता है डेली, तो किसी दिन यदि आप डायमंड को क्लेम करने भूल जाते हैं तो ऐसे में आपको फ्री फायर गेम की तरफ से एक नोटिफिकेशन मिलेगा जहां पे बताया जाएगा कि आपने अभी तक डायमंड लेने के लिए क्लेम नहीं किया है, तो जाइए और क्लेम करके डायमंड को ले लीजिए। तो इस टाइप से नोटिफिकेशन आपको फ्री फायर गेम की तरफ से दिया जाएगा।
तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपने free Fire के नोटिफिकेशन के बारे में सही से जान लिया है और समझ लिया है। सो भाई लोग आज के इस वीडियो के अंदर बस इतना ही बताना था। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिएगा और के मन में कोई सवाल होगा तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। और जब आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिया गया लाल बटन पर क्लिक करके साथ ही में बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही Free Fire जानकारी वीडियोस आप लोगों के लिए डालता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बाय, मिलते हैं अगला वीडियो पर।